The greatest miracle God can do is to take an unholy person out of an unholy world, make them holy, put them back into the unholy world and keep them holy. Padma Purana के अनुसार पुराने दिन में जलंधर नाम का एक पराक्रमी राक्षस था, जिसका विवाह वृंदा नाम की कन्या से हुआ। वृंदा भगवान श्री महाविष्णु की परम भक्त थी और पतिव्रता भी थी। इसी कारण जलंधर अजेय हो गया। अजेय होने से जलंधर को अभिमान हो गया और वे स्वर्ग के कन्याओं को परेशान करने लगा। दुखी होकर सभी भगवान श्री महाविष्णु के शरण मांगे और जलंधर को अंत करने की प्रार्थना करने लगे। भगवान श्री महाविष्णु ने अपने माया से जलंधर का रूप धारण कर लिए और वृंदा के पास गए। अपना पति समझ के वृंदा भगवान श्री महाविष्णु के पैर छू लिए, जिससे उनकी पतिव्रता धर्म नष्ट हुई। इससे जलंधर की शक्ति क्षीण हो गई और शिवजी से वो मारा गया था। जब वृंदा को भगवान श्री महाविष्णु के चाल का पता चला तो उसने भगवान विष्णु को पत्थर बनने का श्राप दे दी और भगवान श्री महाविष्णु भी अपने पत्नी से अलग होने का श्राप भी दी। वृंदा के इस श्राप के कारण ही श्री महाविष्णु रामावतार में सीता से अलग हुए। देवताओं के प्रार्थना पर वृंदा ने भगवान विष्णु पत्थर बनने का श्राप वापस ले ली, लेकिन भगवान विष्णु वृंदा के साथ हुए चाल के कारण लज्जित थे। इसलिए वृंदा के श्राप को जीवित रखने के लिए उन्होंने अपना एक रूप पत्थर रूप में प्रकट किए, जो शालग्राम कहलाया। भगवान विष्णु को दिया गया श्राप वापस लेने के बाद वृंदा जलंधर के साथ सती हो गई थी। वृंदा के राख से तुलसी का पौधा निकला। वृंदा की मर्यादा और पवित्रता को बनाए रखने के लिए देवताओं ने भगवान विष्णु के शालग्राम रूप का विवाह तुलसी से कराया। इसी घटना को याद रखने के लिए प्रतिवर्ष कार्तिक शुक्ल एकादशी यानी देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी का विवाह शालग्राम के साथ कराया जाता है।
शालग्राम पत्थर गंडकी नदी से प्राप्त होता है। भगवान श्री Maha Vishnu ने वृंदा से कहा कि तुम अगले जन्म में तुलसी के रूप में प्रकट होगी और लक्ष्मी से भी अधिक मेरी प्रिय रहोगी। तुम्हारे स्थान मेरे शीश पर होगा। तुम्हारे बिना मैं भोजन ग्रहण नहीं करूंगा। यही कारण है कि भगवान विष्णु के प्रसाद में तुलसी अवश्य रखा जाता है। बिना तुलसी के अर्पित किया गया प्रसाद भगवान विष्णु स्वीकार नहीं करते हैं। जलंधर का मृत्यु शिवजी के हाथों में होने के कारण वृंदा शिवजी को नफरत करने लगी। इसी कारण से तुलसी शिवजी के पूजा में उपयोग नहीं की जाते हैं।